हम लोगों ने बहुत ज़्यादा तरक्की कर ली, जैसे मेडिकल साइंस में भी बहुत ज़्यादा तरक्की कर ली, हर बीमारी का इलाज मिलने लगा। बट आज भी हमारे देश के कुछ गांव ऐसे हैं, इवन कुछ सिटीज ऐसी हैं जहां पे लोग कुछ बीमारी को लेके चर्चा नहीं करना चाहते, वो उसके बारे में नहीं बताना चाहते। Hello everyone, welcome to Upasana Ki Duniya. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ सब बहुत अच्छे हैं, सबकी लाइफ बहुत ज्यादा अमेजिंग चल रही है, आप अपने ड्रीम्स को फॉलो कर रहे हो और 2023 जब से शुरू है आपने भी प्रण लिया है कि हमें अपनी सारी बीमारियों को खत्म करना है और Upasana Ki Duniya का हिस्सा बनना है। आज की जो वीडियो है वो है Vaginal Infection पे, वेजिनाइटिस पे, सर्विसाइटिस पे, ल्यूकोरिया, श्वेत प्रदर जिसको हम बोलते हैं, सफेद पानी की शिकायत, उस पे, Fungal infection पे। बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है, शायद ही कोई ऐसी महिला होगी जिसने इनमें से कोई प्रॉब्लम फेस ना की हो और उसकी ड्यूरेशन कम रही हो। अदरवाइज जितने भी पेशेंट से मिलती हूँ, चार साल, पाँच साल, तीन साल, दस साल, एक से मिली उन्नीस साल, मतलब इतना लंबा समय था। और क्या खाते हो? इट्रोकैनाजोल, फ्लूकैनाजोल, ठीक है, क्लोमिट्राजोल, मतलब हर तरह के हमने ड्रग्स ले लिए एंटी फंगल, बट हमें रिलीफ नहीं मिला। रिजल्ट क्या मिला? किसी को डिस्चार्ज बहुत ज्यादा वाइट हो रहा है, किसी को मिल्की डिस्चार्ज हो रहा है, किसी को बहुत ज्यादा स्टिकी है, किसी में बहुत ज्यादा फाउल स्मेल है, किसी में इचिंग इतनी ज्यादा है, हे भगवान, दिल करता है बस कैसे भी करके नीचे का हिस्सा पूरा काट के फेंक दे, ऐसी सिचुएशन आ गई है। अच्छा, आप लोग बताना, वीडियो की रेमेडी स्टार्ट करने से पहले आज की रेमेडी जरूर देखना। ये पूरे यूट्यूब पे ये फर्स्ट टाइम रेमेडी आ रही है, किसी ने भी आज तक इस रेमेडी को शेयर नहीं किया है जो आज मैं शेयर करने वाली हूँ। सो वीडियो को स्किप नहीं करना है, अच्छे से देखना है, बेस्ट रिजल्ट मिलने वाला है। सबसे पहले तहे दिल से शुक्रिया, आप लोगों ने पुरानी रेमेडीज को इतना प्यार दिया, चाहे वो Vaginal Infection को लेके थी, पिगमेंटेशन को लेके थी, वेट लॉस को लेके थी, फेशियल हेयर को लेके थी। मतलब आप लोगों के प्यारे प्यारे कमेंट्स पढ़ती हूँ तो एक वो पॉजिटिविटी आती है कि नहीं यार, मुझे कुछ और अच्छा करना है, कुछ और बेहतर करना है। जिस ट्रस्ट के साथ आप लोगों ने मेरे चैनल को SCBRIBE किया है, उस ट्रस्ट के साथ आपको मैं मतलब वो हेल्दी लाइफ प्रोवाइड कर सकूँ। आज हम बात करेंगे इन टॉपिक पे। होता क्या है ना, जब बहुत ज़्यादा डिस्चार्ज होने लगता है, लुब्रिकेंट्स बहुत एक्सेसिव अमाउंट में रिलीज होना स्टार्ट होते हैं, इन्फेक्शन इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है, इचिंग इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है, तो क्या करते हैं, बाहर से तो दवाइयाँ खा रहे हैं लेकिन वो टेम्परेरी रिलीफ दे रहा है, बट लॉन्ग टर्म क्या हुआ, कैसे ट्रीटमेंट ले, आयुर्वेदा बेस्ट है उसके लिए। आज मैं आपको एक बहुत ही इफेक्टिव रेमेडी बताने वाली हूँ जो आपकी उस प्रॉब्लम को बहुत सालों से भी होगी तो थर्टी टू फोर्टी परसेंट तो खत्म कर ही देगा। और आज मैं बात करूंगी योनि पिचू धारण के बारे में।
सुना सुना लग रहा है? नहीं ना? योनि पिचु धारण, योनि हम टर्म यूज करते हैं हमारे फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को, पूरे ऑर्गन को, योनि यानी वेजाइना, ठीक है। योनि पिचु धारण, पिचु हम बोलते हैं या प्रक्षालन बोलते हैं, पिचु हम बोलते हैं किसी भी कपड़े को या गॉज के पीस को जो पट्टी होता है, और धारण हम उसमें धारण करवा रहे हैं। तो आज मैं बताऊंगी कि किस तरह से हम योनि पिचु धारण के माध्यम से उस इचिंग को, उस स्वेलिंग को, जो इन्फ्लामेशन है उसको, वहां पे जो एक्सेसिव white discharge हो रहा है उसको, जो फंगल इन्फेक्शन हो रही है उसको किस तरह से वहीं से रिवर्स कर सकते हैं। इंटरनल मेडिसिन की नीड बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको बहुत क्रॉनिक प्रॉब्लम है, हम सक्सेसफुली बहुत सारे पेशेंट को ट्रीट कर चुके हैं, आप लोग भी हमसे इस नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। और टिल then आप रेमेडी देखिए। मैं आपको एग्जाम्पल दूंगी कैस्टर ऑयल से, क्योंकि मेरे पास इस टाइम पे सिर्फ कैस्टर ऑयल अवेलेबल है। आपने जो ऑयल यूज करना है, आपने यूज करना है नीम तेल, ठीक है। और कैसे इस्तेमाल करना है, क्योंकि यार मेरे पास इस टाइम घर पे कैस्टर ऑयल अवेलेबल था, मैं एग्जाम्पल दूंगी, प्रॉपर प्रोसीजर बताऊंगी। आपको सबसे पहले क्या करना है, कभी भी कोई भी तेल का इस्तेमाल करना है। मैं आज आपको दो तेल बताऊंगी। पहला तेल है नीम तेल और दूसरा है मस्टर्ड। इसके साथ क्या होगा, अंदर कितने भी घाव हैं वो भी हील हो जाएंगे। आपको क्या करना है कि आप जो भी तेल का इस्तेमाल करेंगे उसको डायरेक्ट हीट नहीं करना है। अगर आप किसी भी तेल को डायरेक्ट हीट करते हो तो उसके गुण समाप्त हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं। आपको एक पैन लेना है, पैन में पानी लेना है और उसको गर्म करना है। उसमें फिर आप एक खाली कटोरी रख देंगे और उसमें तेल डाल के गर्म करेंगे। जैसे जैसे पानी उबलता रहेगा वो तेल जो है ऑटोमेटिकली गर्म होता रहेगा। उसके बाद आपको क्या करना है, सेकेंड स्टेप बताऊंगी, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर बिल्कुल नए हैं, अभी तक चैनल को SCRIBE नहीं किया, चैनल को SCRIBE करना है, वीडियो को लाइक करना है, प्यारा सा कमेंट करना है। देखिए अब मैं आपको एग्जाम्पल देती हूँ। होता क्या है, बहुत सारे लोगों का ये क्वेश्चन आएगा, मैं पहले उनके आंसर कर देती हूँ कि मैम अगर हम पिचू धारण करेंगे क्या हमें यूरिन पास करने में दिक्कत होगी? नहीं, आप नॉर्मली पास कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे अब मैं बताती हूँ, जैसे वेजाइनल ओपनिंग है, ठीक है, मैं एग्जाम्पल लेके चल रही हूँ, आपको बहुत पॉजिटिव माइंड से लेके चलना है, नेगेटिव नहीं सोचना है। वेजाइनल ओपनिंग है, यूरेथ्रा है, ठीक है, यूरिन आपका पास हो रहा है लेकिन आपके वेजाइना में बहुत ज्यादा इन्फेक्शन है। अब आपको पिचू धारण कैसे करना है, पिचू के लिए आपको क्या चाहिए, इतना बड़ा एक कॉटन चाहिए और आप इस कॉटन को इस तरह से पूरा रोल कर लोगे, इस तरह से, इस तरह से बिल्कुल एक पतला जो है रोल टाइप बना लोगे। इसमें या तो आप कॉटन का इस्तेमाल कर सकते हो या फिर जो पट्टी होती है, जब चोट लगती है हम पट्टी बांधते हैं, उसकी एक पतली सी स्ट्राइप काट के उसका इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है, जैसे जिसको हम गॉज बोलते हैं वैसे बना के, ठीक है। इस तरह से आपने ये ले लिया। अब आपको क्या करना है, जो आपने ऑयल गर्म किया है, ठीक है, जैसे मैं अभी आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ इसका, जैसे ये ऑयल है ना, तो इसमें मैंने इसको पूरा जो है सोक कर लिया, ठीक है। अब क्या करना है, जैसे ये ऑयल है, मैंने इसको पूरा अच्छे से सोक करना है, अच्छे से मैंने इसको लुब्रिकेट कर लिया। अब मुझे क्या करना है, जैसे हल्का हल्का, जैसे ये वेजाइनल ओपनिंग है, यहाँ पे हल्का हल्का गर्म होना चाहिए वो ऑयल, मेक श्योर गर्म होना चाहिए, तभी वहां पे जितने भी लाइव बैक्टीरिया हम उसको मार सकते हैं। हल्का हल्का करके जितना भी आपसे इंसर्ट हो जाए आपको वेजाइना में जो है इंसर्ट करना है। होता क्या है कि जब बहुत लॉन्ग टर्म से इन्फेक्शन रहती है तो वेजाइनल मसल ऑलरेडी बहुत ज्यादा लूज हो जाती है। तो आपने इस तरह से कर लिया और ये पूरा आपने पिचू इसमें डाल दिया और इस तरह से आपको रखना है। दिन में आपको जो है दो बार करना है। जैसे आपने सुबह कर लिया, तीन चार घंटे रह गया, जितनी देर रह गया उसके बाद आप उसको रिमूव करके फेंक सकते हो या उसको पूरा दिन रहने भी दो। दूसरी बात, जब आप रात को सो रहे हो तो आपको सेम ऑयल गर्म करके लगाना है। अब आप इसमें कौन सा तेल इस्तेमाल करोगे, या तो फिर नीम का तेल या फिर मस्टर्ड ऑयल। जिनको बहुत ज्यादा अंदर लगता है कि मुझे घाव भी हैं तो वो नीम का ऑयल इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। जिनको लगता है कि घाव नहीं है वो मस्टर्ड ऑयल भी कर सकते हैं इस्तेमाल, मतलब दोनों में से आप कोई भी कर सकते हो। इस तरह से कर दिया, हार्म नहीं करना है, बहुत ज्यादा इस तरह से फोर्स नहीं करना है, मसल्स डैमेज नहीं करनी है। और जब आप पिचू धारण करवा लिया, जब आप रिमूव करें, बिल्कुल हल्का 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 इस तरह से जो है धीरे धीरे खींच के आप जो है इसको रिमूव करेंगे, ठीक है। इसको पिचू धारण करवा दिया और उसके बाद आपने निकाल दिया। मैं आपको इतना चैलेंज कर सकती हूँ कि जिन भी लोगों को बहुत लंबे टाइम से भी इचिंग है, डिस्चार्ज है, उनको इसमें फर्क आना स्टार्ट हो जाएगा। इसके साथ डेली सुबह खाली पेट दो हरी इलायची आपको खानी ही खानी है। अब जैसे ये मैंने आपको दो ऑयल बताए, नीम का तेल और दूसरा मैंने आपको बताया मस्टर्ड ऑयल। लेकिन अगर आप लोग इसके रिगार्डिंग ट्रीटमेंट स्टार्ट करना चाहते हो, क्योंकि ये तो सपोर्ट करेगा, होम रेमेडी हमेशा सपोर्टिव ट्रीटमेंट है। अगर आपको परमानेंट सॉल्यूशन चाहिए और आप ट्रीटमेंट लेना चाहते हो तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो। और जो हम ऑयल प्रोवाइड करते हैं उसमें हमने पांच डिफरेंट ऑयल के कॉम्बिनेशन बनाए हैं। हम उसे प्रॉपरली बोलते हैं पिचू प्रक्षालन, ठीक है, यानी कि वेजाइनल जो है योनि प्रक्षालन, यानी कि योनि की हम वॉशिंग करते हैं पूरी। जो लोग दिल्ली के हैं, विजिट करना चाहते हैं, उनके लिए हम डूश प्रोसीजर करते हैं। जैसे हमारा पिगमेंटेशन के लिए नवारा ट्रीटमेंट है ना, वैसे ही योनि के जितने भी योनिगत रोग हैं, white discharge हो गया, रक्त प्रदर हो गया, जितना भी ये प्रॉब्लम है उनके लिए हम डूश का प्रोसीजर करते हैं। उसके लिए आपको क्लिनिक विजिट करना होता है। बहुत ही हेल्दी प्रोसीजर है, पेन नहीं होता है, कुछ नहीं, लेकिन आपको बहुत ज्यादा रिलीफ मिलना स्टार्ट हो जाता है। क्योंकि जिनको भी लॉन्ग टर्म से इन्फेक्शन होती है ना, उनके इस वाले हिस्से में, लोअर एब्डोमेन में हमेशा पेन रहता है, बहुत एक्सेस में पेन होता है, बैक में पेन होता है। आपको सालों वेट करने की जरूरत नहीं है, धीरे धीरे करके आप अपनी प्रॉब्लम को खत्म कर सकते हो। white discharge बहुत लॉन्ग टर्म है, आपको डार्क सर्कल हो रहे हैं, तो अब इंतजार नहीं करना है। Upasana Ki Duniya पे जो आपको होम रेमेडी बताई गई आपको उसको फॉलो करना है एंड उपासना के क्लिनिक पे जो ट्रीटमेंट बताया जाएगा उसको आप लेना स्टार्ट कर सकते हो। आप लोगों ने Upasana Ki Duniya को बहुत सारा प्यार दिया है, आगे भी इसी तरह से प्यार देते रहें। पुरानी जो मेरी वीडियो आई थी how to remove unwanted facial hair, उसमें बहुत कॉमन क्वेश्चन था कि मैम जो जूना है उससे फेस पे रेडनेस हो रही है, आपको बहुत तेज रब नहीं करना है। मैं बार बार एक चीज़ बोलती हूँ, आपको बिल्कुल हल्के हाथों से करना है उसको, या फिर आप क्या करें कि पहले उसको चार पांच दिन पैरों पे इस्तेमाल करें, फिर फेस पे करना स्टार्ट करें, आपको बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट मिलेगा। आप लोगों ने Upasana Ki Duniya को बहुत सारा प्यार दिया, आगे भी इसी तरह से देते रहें। Upasana Ki Duniya को प्यार देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।